तो कल की क्लास में हमने प्रश्नावली तीन पॉइंट दो को सोल्व किया था और आज हम आगे बढ़ते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एक रैखिक समीकरण युग्म को हल करने की बीजगणितीय विधि। ठीक है, अब हमें रैखिक समीकरण युग्म को हल करने की और विधियाँ देखनी है। जैसे समझो, अभी तक मान लो आपको एक रैखिक समीकरण युग्म दे दिया, कोई रैखिक समीकरण युग्म दे दिया, तो अभी तक हमारे पास एक ही विधि थी किसी भी रैखिक समीकरण युग्म को सॉल्व करने की। अभी तक हमें सिर्फ एक ही विधि पता थी, जो सी थी ग्राफीय विधि, है ना। ग्राफ की मदद से ही हम एक्स और वाई की वैल्यूज निकालते थे। ठीक है, उस जोड़े को जो इक्वेशन आपको दे रही थी उस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हम ग्राफ का यूज करते थे। लेकिन एक और विधि है जिसको हम बोलते हैं बीजगणितीय विधि। बीजगणितीय विधि, बीजगणितीय विधि मतलब कि यार मैथमेटिकली उसको कैसे सॉल्व करें बिना ग्राफ की मदद के, हम वहाँ पे एक्स और वाई की वैल्यूज कैसे निकालें वो हमें सीखना है। ठीक है, तो बीजगणितीय विधि तीन टाइप की होती है। पहली होती है प्रतिस्थापन विधि, प्रतिस्थापन विधि। दूसरी होती है विलोपन विधि और तीसरी होती है वज्र गुणन विधि, वज्र गुणन विधि। ठीक है, ये तीन विधियाँ हैं आपके पास जिसकी मदद से आप एक्स और वाई की वैल्यूज निकाल सकते हैं। वैसे टोटल मिला के चार होगी ना, एक, दो, तीन और चार। इसको तो हम पढ़ चुके हैं ग्राफी विधि को कि भाई ग्राफ बना लो, ग्राफ जहाँ पे एक दूसरे को कट करेगा वो उसका आंसर कहलाएगा, है ना। जिस पॉइंट पे वो कट करेगा वही एक्स और वाई की वैल्यूज हमारा आंसर कहलाती थी। ठीक है, लेकिन कई बार क्या होता है कि ग्राफ बनाना इतना आसान नहीं होता। ठीक है, पॉइंटों में आ जाते थे, फिर लाइन बनाना थोड़ा सा मुश्किल का काम था। तो इसलिए हमारे पास तीन विधियाँ और भी हैं, है ना। तो आज हम डिस्कस करेंगे प्रतिस्थापन विधि का कि कैसे प्रतिस्थापन विधि की मदद से हम एक्स और वाई की वैल्यूज प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो डायरेक्ट क्वेश्चन से कराता हूँ आपको मैं, क्योंकि इसके अंदर कोई थ्योरी पार्ट नहीं है। ऐसा नहीं है कि मुझे पहले थ्योरी पढ़ानी पड़ेगी, थ्योरी है ही नहीं इसमें। आपको क्वेश्चन करा कर ही समझ में आएगा कि प्रतिस्थापन विधि क्या है। ठीक है, करें क्वेश्चन स्टार्ट। देखो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं आपकी बुक का। क्या लिखा है कि निम्न रैखिक समीकरण युग्म को प्रतिस्थापन विधि से हल करो। ये आपको समीकरण दे रखी हैं, है ना, युग्म दे रखे हैं, जोड़े दे रखे हैं, आपको इन जोड़ों को प्रतिस्थापन विधि से हल करना है। तो पहला एग्जाम्पल लेते हैं इसका।
ये है जी, देखो इसको सॉल्व करते हैं। हमें क्या करना है, हमें इस युग्म को सॉल्व करना है, इस इक्वेशन को सॉल्व करना है और इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद एक्स और वाई की वैल्यूज निकालनी है। कैसे निकाल लेंगे, स्टेप बाय स्टेप समझिएगा। तो इसे मैं मान लेता हूँ पहली इक्वेशन और इसको मैं मान लेता हूँ दूसरी इक्वेशन, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इनमें से कोई भी एक इक्वेशन उठा लेंगे, चाहे आप समीकरण एक उठा लो चाहे समीकरण दो उठा लो। मैं समीकरण एक उठा लेता हूँ, मैं लिख दूंगा समीकरण एक से, समीकरण एक से। समीकरण एक क्या हमारी, ये है जी हमारी एक्स प्लस वाई बराबर चौदह, ये है ना। अब आपको क्या करना है, अब आपको एक्स या वाई इनमें से किसी भी एक को अकेला छोड़ना है। जो आपके चर है ना उसमें से किसी भी एक को अकेला छोड़ना है। अकेला छोड़ने का मतलब, जैसे मान लो मैंने एक्स को यहाँ पे रख दिया और वाई को उस तरफ भेज दिया, तो ये हो गया एक्स बराबर चौदह माइनस वाई। समझ रहे हो, मैंने किसी भी एक को अकेला छोड़ दिया, तो यहाँ पे मैंने एक्स को अकेला छोड़ दिया। चाहे तो आप वाई को अकेला छोड़ सकते थे, आपकी मर्जी थी। बात समझ में आ गई? ठीक है जी। अब अब ये जो एक्स की वैल्यू आई है, एक्स बराबर चौदह माइनस वाई, यानी एक्स की वैल्यू आ गई ना, ये जो एक्स की वैल्यू आई है इससे आप समीकरण दो में रख दो। ध्यान से समझो, आपने समीकरण एक उठाया, उठा लिया। अब उठाने के बाद इसमें से किसी भी एक को अकेला छोड़ दो, जैसे हमने एक्स को अकेला छोड़ दिया। एक्स को अकेला छोड़ने के बाद ये जो एक्स की वैल्यू आई है ना, इसको हम समीकरण दो में रख देंगे। समझ रहे हो? अगर मैं समीकरण दो को उठाता, मान लो यहाँ पे समीकरण एक की बजाय समीकरण दो को पहले उठाता, तो वहाँ से जो वैल्यू आती है उसको मैं समीकरण एक में रखता। वापस समझो, समीकरण एक से वैल्यू समीकरण दो में उठा के रख दो, समीकरण दो की वैल्यू समीकरण एक में उठा के रख दो। समझ रहे हो? अगर आपने समीकरण एक लिया है ना पहले, तो उसकी जो वैल्यू आएगी आप दो में रखोगे। अगर समीकरण दो लेते तो उसकी जो वैल्यू आती है वो आप एक में रखते। उल्टा होता है, एक में लोगे तो दो में रखोगे और दो में लोगे तो एक में रखोगे। ठीक है, क्यों रखेंगे इसका मैं लास्ट में बताऊंगा। ठीक है, तो ये जो वैल्यू है हम लिख देंगे एक्स का मान, जो एक्स की जो वैल्यू है ना उसको मैं किस में रख दूंगा, समीकरण दो में रख दूंगा, दो में रखने पर। ठीक है, समीकरण दो क्या अपनी, ये जी एक्स माइनस वाई बराबर चार। एक्स की वैल्यू क्या है, ये जी चौदह माइनस वाई और ये माइनस वाई का माइनस वाई बराबर चार। समझ में आई? मैंने एक्स की जगह उसकी वैल्यू रख दी, एक्स बराबर चौदह माइनस वाई था ना, यानी एक्स की जगह मैं चौदह माइनस वाई रख सकता था, तो इसलिए मैंने एक्स की जगह चौदह माइनस वाई रख दिया। समझ रहे हो? अब मैं इसको सोल्व कर लूँगा, तो ये हो जाएगा अपना चौदह माइनस माइनस का वाई माइनस का वाई माइनस का दो वाई बराबर चार, ठीक है। अब ये जो चौदह है यहाँ पे चल गया, यानी माइनस का दो वाई बराबर आ गया चार माइनस चौदह, ठीक है। तो माइनस का दो वाई बराबर आ गया माइनस का दस, ठीक। अब देखो माइनस का दो यहाँ पे मल्टीप्लाई में है, इसको यहाँ पे ले जाओ तो y की वैल्यू आ गई माइनस का दस बटे माइनस का दो, कट के आ गया आपका पाँच, यानी y की वैल्यू कितनी आ गई आपकी पाँच आ गई, समझ रहे हो। Y की वैल्यू तो निकल गई। अब निकालनी है x की वैल्यू। अब x की वैल्यू कैसे भी निकाल सकते हो, चाहो तो इस वैल्यू को यहाँ पे रख दो समीकरण एक में, चाहो समीकरण दो में रख दो, चाहो तो इसमें भी रख सकते हो। ये जो वैल्यू थी ना x बराबर चौदह माइनस वाई, इसमें भी रख सकते हो, किसी में भी रख दो, कोई इसमें लिमिट नहीं है कि यार इसमें ही रखनी है, किसमें रख दो। मैं लेट से एक में रख देता हूँ, तो लिख दिया y का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक क्या अपनी ये है x plus Y बराबर चौदह, तो x plus पाँच बराबर चौदह और ये पाँच वहाँ पे चल गया, तो x की वैल्यू आ गई अपना कितना, नौ आ गई। तो ये हमारा आंसर हो गया। वापस समझ लो स्टेप, हमने क्या किया, इसको तो समीकरण एक मान लिया, इसको समीकरण दो मान लिया, है ना। फिर आप इनमें से कोई भी समीकरण उठा लो, चाहे समीकरण एक उठा लो चाहे समीकरण दो उठा लो। हमने समीकरण एक उठा ली, है ना, और इसमें x या y इसमें से किसी भी एक को अकेला छोड़ दो। मैंने x को अकेला छोड़ दिया, जो यहाँ पे x की वैल्यू आई ना, इसको फिर मैंने समीकरण दो में रख दिया, क्योंकि समीकरण एक उठाई थी पहले, फिर मैंने समीकरण दो में रख दिया। समीकरण दो में रखने के बाद उसको सोल्व करने लग गया, वहाँ से y की वैल्यू आई, है ना। उसको आप किसी में भी रख सकते हो, आपकी मर्जी होती है, है ना। उसको रखने के बाद आपकी x की वैल्यू आ गई। तो इस तरीके से आपकी x और y दोनों की वैल्यूज आ गई। बात समझ में आ गई, ठीक है। अच्छा एक बात और, अब आपको मैंने डाउट आएगा, सर अगर मैं यहाँ पे x की जो वैल्यू है इसको मैं समीकरण दो में ना रखने के बजाय समीकरण एक में रख देता तो क्या होता? समीकरण एक में रख देते तो ये बराबर चौदह ही आ जाता। समीकरण एक में आप रख के देख लो, अगर आप समीकरण एक में रखते हैं ना तो चौदह बराबर चौदह आ जाता, ऐसे आ जाता, समझ रहे हो। इसलिए हमने समीकरण दो में रख दिया था, क्योंकि समीकरण एक में रखते तो इसका मतलब ये होता ना कि ये समीकरण एक को संतुष्ट कर देगा, यानी उसी के बराबर आ जाएगा, ठीक है ना। समीकरण एक से तो आपने उठाया है, उसको तो आप समीकरण दो में रखोगे, बस समझ आ गई। तो इस तरीके से हमने क्वेश्चन कर लिया। अब आपको अगर आंसर चेक करना है, आपने ये देखना है कि यार मेरा आंसर ठीक आया कि गलत आया, तो आप वो भी कर सकते हो। कैसे? जो आपकी एक्स और वाई की वैल्यू आई है ना, इसको चाहो तो समीकरण एक में रख के देख लो या फिर समीकरण दो में रख के देख लो, आपकी मर्जी है। मैं समीकरण एक में रख के देख लेता हूँ। तो एक्स की वैल्यू कितनी आई अपनी, नौ, वाई की वैल्यू पाँच, तो नौ प्लस पाँच कितना होता है, चौदह, यानी हमारा आंसर बिल्कुल सही है। इसमें रख के देख लो, नौ में से पाँच का कितना होता है, चार, यानी हमारा आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। तो इस तरीके से आपने करना है, ये आपकी प्रतिस्थापन विधि है। अब इसका सेकंड पार्ट देखो, देखो जी, ये आपका सेकंड पार्ट है, ठीक है। क्या क्या रखा है ये, ये दे रखा है एस माइनस टी बराबर तीन और एस बटा तीन प्लस टी बटा दो बराबर छः, है ना। तो एक काम करते हैं, ये तो इक्वेशन सही है, इसको तो समीकरण एक मान ही लेता हूँ, इसको मैं थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लेता हूँ। कैसे, एलसीएम ले लेता हूँ। तो एलसीएम लेंगे तो तीन दूनी छः हो गया, फिर ये चल जाएगा अपना तीन दूनी छः, दो एस, दो एस प्लस तीन टी, समझ गए ना। छः को दो से भाग किया तीन, तीन की टी से गुणा की तीन टी बराबर छः। अब छः भाग में है, इस तरफ ले जाओ, गुणा में हो जाएगा, यानी ये हो गया दो एस प्लस तीन टी बराबर छत्तीस, है ना। अब ये हमारी समीकरण बन गई दो। वापस समझो, ये तो समीकरण एक थी, ये तो बिल्कुल सही थी, कोई दिक्कत नहीं थी, ये थोड़ी सी अजीब सी लग रही थी इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा सोल्व कर लिया, ये समीकरण दो बन गई। अब जैसे पिछला क्वेश्चन सोल्व किया था वैसे ये वाला क्वेश्चन सोल्व करो, तो वीडियो करो पॉज और खुद ब खुद सोल्व करो पहले, है ना। कहीं दिक्कत आए तो फिर आप देख लेना, लेकिन मैं खुद ब खुद सोल्व करके देखो, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा उससे आपका। तो मैं यहाँ से स्टार्ट कर देता हूँ। तो जैसे मैं समीकरण एक को लेता हूँ, समीकरण एक से किसी को भी उठा सकते हो, मैंने समीकरण एक को उठा लिया, ठीक है। तो समीकरण एक में क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है एस माइनस टी बराबर तीन। तो यहाँ पे मैं एस को अकेला छोड़ देता हूँ, चाहो तो टी को भी छोड़ सकते थे, माइनस का टी वहाँ पे जाके क्या हो जाएगा, प्लस का टी। अभी जो एस की वैल्यू आई है ना, जो आपका एस का मान आया, इसको मैं रख दूंगा किसके अंदर, समीकरण एक के अंदर कि समीकरण दो के अंदर, समीकरण दो के अंदर। क्यों? क्योंकि एक से तो उठाया है ना, एक से तो वैल्यू आई है, उसको आप दो में रख दो। समीकरण एक का मान या फिर आप कह लो एस का मान, एस का मान समीकरण दो में रखने पर, ठीक है। समीकरण दो क्या आपकी ये है, है ना, तो इसके अंदर रख देते हैं। तो समीकरण दो है जी अपनी दो एस प्लस तीन टी बराबर छत्तीस। तो यहाँ पे रख देता हूँ दो इंटू एस की वैल्यू है तीन प्लस टी प्लस तीन टी बराबर छत्तीस। दो तिया छः, दो की तीन से गुणा की दो टी प्लस तीन टी बराबर छत्तीस। ये हो गया पाँच टी, छः को उस तरफ ले गया तो छत्तीस माइनस छः, ये आ गया पाँच टी बराबर तीस। तो टी की वैल्यू आ गई तीस बटा पाँच, कट के आ गया छः, यानी टी की वैल्यू छः आ गई। बात समझ में आ गई। अब ये जो टी की वैल्यू आई है ना, ये जो टी की वैल्यू आई आपकी, इस टी की वैल्यू को आप चाहो तो इसके अंदर रख दो समीकरण एक के अंदर, चाहे समीकरण दो के अंदर रख दो, चाहो तो इसके अंदर भी रख सकते हो, है ना, आपकी मर्जी है। मैं एक के अंदर ही रख देता हूँ। लिख देते हैं टी का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक आपकी एस माइनस टी बराबर तीन, एस माइनस छः बराबर तीन, ये वहाँ पे चल गया तो एस की वैल्यू आ गई अपनी नौ। समझ गए? तो इस तरीके से हमने आंसर निकाल लिया। अब आंसर चेक करना है तो आप इन दोनों इक्वेशन के अंदर रख के देख लो। तो ये हो गया आपका नौ माइनस छः तीन, नौ दूनी अठारह, अठारह और टी की वैल्यू है छः, छः तीन अठारह, अठारह अठारह छत्तीस, हमारा आंसर बिल्कुल सही है। बस आगे। अब देखो जी आप थर्ड क्वेश्चन, ये आपका थर्ड क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको हल करते हैं। तो इसको मान लेता हूँ समीकरण एक, इसको मान लेता हूँ समीकरण दो। ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, तो कैसे करेंगे, जैसे पिछला क्वेश्चन किया वैसे करेंगे। तो पहले खुद ट्राई करो, है ना। अब आप कोई सी भी कुछ इक्वेशन उठा सकते हो, समीकरण एक भी उठा सकते हो, दो भी उठा सकते हो, आपकी मर्जी है, है ना। मैं ये समीकरण एक उठा लेता हूँ एक बारी, तो लिखूंगा समीकरण एक से, समीकरण एक क्या बनी, तीन एक्स माइनस का वाई बराबर तीन। अब यहाँ पे चाहो तो एक्स को अकेला छोड़ दो, चाहो तो वाई को अकेला छोड़ दो, जैसे ही आपकी इच्छा हो। मैं एक काम करता हूँ, वाई को अकेला छोड़ता हूँ, तो हो गया माइनस का वाई बराबर तीन माइनस का तीन एक्स, समझे। तीन एक्स को उस तरफ भेज दिया। तो अगर यहाँ पे तो माइनस का वाई है, अगर मैं कहूँ कि वाई की वैल्यू बताओ तो वाई की वैल्यू क्या होगी भाई, माइनस का वाई है ना, तो अगर आपको वाई चाहिए तो आप क्या करोगे, दोनों तरफ माइनस एक से गुणा कर दोगे, समझ रहे हो। देखो यहाँ पे माइनस का वाई था, अगर आपको वाई की वैल्यू चाहिए तो आप क्या करोगे, दोनों तरफ माइनस एक से गुणा कर दोगे। तो अगर आप यहाँ पे माइनस एक से गुणा करोगे और इसी तरीके से यहाँ पर भी माइनस एक से गुणा कर दोगे एक प्रकार से, तो ये तो हो गया वाई, है ना, माइनस माइनस प्लस हो गया। यहाँ पे करोगे तो माइनस का तीन प्लस का तीन एक्स हो गया, या फिर आप ऐसे करो कि सिंबल चेंज हो गया, ऐसे भी कह सकते हो। तो ये वाई की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब अब ये जो वाई की वैल्यू आई है ना, इस वाई की वैल्यू को आपको समीकरण दो में रखना है। तो हम क्या लिखेंगे, वाई का मान समीकरण दो में रखने पर, समझ रहे हो, समीकरण दो क्या आपकी ये है, तो इसके अंदर रख देते हैं। तो ये है जी अपना नौ एक्स माइनस का तीन वाई बराबर नौ और नौ एक्स माइनस का तीन, वाई की वैल्यू इतनी है ना, रख देते हैं माइनस का तीन प्लस का तीन एक्स बराबर नौ। ये आ गया अपना नौ एक्स माइनस का तीन इंटू माइनस का तीन प्लस का नौ, माइनस का तीन इंटू प्लस का तीन एक्स माइनस का नौ एक्स बराबर नौ। नौ एक्स से नौ एक्स कट गया और ये क्या आ गया नौ बराबर नौ। यहाँ पर तो किसी की वैल्यू नहीं आई है ना। जनरली क्या होता था कि जब मैं यहाँ पे वैल्यू रखता था तो किसी की वैल्यू आती थी, चाहे एक्स की आती चाहे वाई की आती, ऐसे वैल्यू आती थी, है ना। उसके बाद फिर आप इसके अंदर रख देते थे, लेकिन यहाँ पे तो आया नहीं, यहाँ पे तो नौ बराबर नौ आ गया, ठीक है। तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि भैया इस युग्म का, इस युग्म का कोई एक यूनिक सोल्यूशन नहीं है, कोई एक अद्वितीय हल नहीं है, ऐसे कह लो। देखो मैंने आपको पहले इससे पिछले लेक्चर में एक्सरसाइज 3.2 में बताया था कि जब आपको युग्म दिया हो, है ना, तो वहाँ पे तीन केस बन सकते हैं। या तो उसका एक सोल्यूशन होगा, या तो उसका एक हल होगा, या उसके अनेक हल होंगे। अगर वो दोनों संपाती होंगे तो उसके अनेक हल होंगे, या फिर उसका कोई भी हल नहीं होगा। अगर समांतर बन रहे होंगे तो कोई हल नहीं होगा। ये बात बताई थी, ठीक है। अब आप इस, इस युग्म को देखो, यहाँ पे लिखा है तीन नौ, यानी ए वन और ए टू का रेशो क्या है, ए वन और ए टू का रेशो है जी अपना तीन बटा नौ, यानी एक बटा तीन है। यहाँ पर भी एक बटा तीन है, यहाँ पर भी एक बटा तीन है, ठीक है। यानी A one by A two, B one by B two और C one by C two तीनों बराबर है। अगर ये A one by A two, B one by B two, C one by C two तीनों बराबर होते थे तो उसके कितने हल होते थे, उसके अनेक हल होते थे। याद है, A one by B A two, A one by A two, B one by B two और C one by C two अगर तीनों बराबर हैं तो हमने क्या कहा था कि भैया ये संपाती हैं, है ना, उसके अनेक हल हैं, ठीक है। यानी इसका कोई भी एक सोल्यूशन नहीं है, कोई भी एक आंसर नहीं है, कोई भी एक्स और वाई की एक, एक वैल्यू नहीं है। जैसे पिछले क्वेश्चन में देखो, पिछले क्वेश्चन में एस की नौ आई और टी की छः वैल्यू आई, है ना। तो यानी सिर्फ ये एक ही वैल्यू आई, एस की सिर्फ नौ और टी की छः, तो नौ कॉमा छः सिर्फ एक ही पॉइंट हुआ, एक ही इसका आंसर हुआ, तो इसलिए आंसर निकल गया। अगर आंसर बहुत सारा है ना तो आप इस मेथड से प्रतिस्थापन, वैसे तो किसी मेथड से भी नहीं कर सकते, है ना, तो आप तीनों मेथड से बता नहीं सकते कि क्या क्या आंसर होंगे, समझ रहे हो। तो आपको लिखना कैसे है, आप कहिएगा, आपको कुछ ज़्यादा रामायण नहीं लिखनी बड़ी बड़ी, सिंपल लिख देना, है ना। ऐसा नहीं कि ज़्यादा कुछ बड़ा बना बना के लिखना पड़ेगा, नहीं, सिंपल लिख दो, बस कंसेप्ट समझ में आना चाहिए था, ठीक है ना। तो सिंपल आप लिख दो भैया कि इस युग्म का, इस युग्म का, का कोई अद्वितीय हल नहीं है, अद्वितीय हल नहीं है। अद्वितीय हल का मतलब भाई कोई एक आंसर नहीं है इसका, इसके बहुत सारे आंसर्स हैं ना, इसलिए ये बात हमने लिख दी। बस समझ आगे, ठीक है। आगे देखो अब, अब देखो जी क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपका, क्या ये 0.2x plus zero point three Y बराबर 1.3 और ये कुछ ऐसे दे रखा है, ठीक है। अब चाहो तो इसको ऐसे ही सोल्व कर सकते हो भाई, इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लो, इसको इक्वेशन सेकंड मान लो, और जैसे पहले करते आए वैसे ही कर लो। लेकिन एक काम करते हैं ना, पॉइंट हटा देते हैं यहाँ से। कैसे? तो पॉइंट कैसे हटाने वो देख लो एक बारी। तो अगर मैं इसकी बात करूँ, इस इक्वेशन की बात करूँ, तो इसको मैं कुछ ऐसा लिख सकता था, दो बटा दस एक्स प्लस में तीन बटा दस वाई बराबर तेरह बटा दस, ऐसे करके लिख सकता था ना। पॉइंट हटाऊंगा तो बटे में दस आएगा, यहाँ भी बटे में दस, यहाँ भी बटे में दस। अच्छा अब देखो इसका अगर मैं एलसीएम लूँ तो ये कुछ ऐसा हो गया, दो एक्स प्लस तीन वाई बटे में दस, क्योंकि एलसीएम लिया तो दस आ गया, दो एक्स प्लस तीन वाई हो गया, बराबर क्या है तेरह बटा दस है। बात समझ में आ रही है। अब दस भाग में इस तरफ लेके जाऊँगा तो गुणा हो जाएगी, तो ये हो जाएगा दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर तेरह बटा दस गुणा दस, यानी ये कट जाएगा और ये आ जाएगा दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर तेरह, ठीक है। यानी अगर मैं इस इक्वेशन को देखूं तो इस इक्वेशन को मैं ऐसा लिख सकता हूँ, है ना। चाहो तो डायरेक्टली लिख दो, इतना बड़ा बड़ा करने की जरूरत नहीं है आपको, ये तो समझाने के लिए बताया था। बात समझ में आ गई क्या? तो हम इसको डायरेक्टली लिख देते हैं। इसको मैं क्या कह सकता हूँ, इसको कह सकता हूँ कि सर ये है दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर तेरह के। इसको भी लिखते हैं, इसको क्या लिखेंगे, चार एक्स प्लस पाँच वाई बराबर तेईस के। ऐसे कट जाएगा यहाँ पे दस से दस, बस में आगे। अच्छा जी, अब इसको मान लेता हूँ इक्वेशन नंबर फर्स्ट, इसको मान लिया इक्वेशन नंबर सेकंड। अब इक्वेशन फर्स्ट ले लिया मैंने, लिखेंगे समीकरण एक से, जैसे पहले किए थे ना क्वेश्चन वैसे करने अब, ठीक है। तो वीडियो पॉज करो और अपने आप करो इसको। समीकरण एक से, समीकरण एक क्या है, two x plus three y है, थ्री वाई बराबर थर्टीन, यही है। अब यहाँ पे या तो एक्स को अकेला छोड़ लो या फिर वाई को अकेला छोड़ लो। तो एक काम करता हूँ, एक्स को अकेला छोड़ता हूँ क्योंकि दो फिर कट जाएगा ना बाद में। तो दो एक्स बराबर हो गया तेरह माइनस का तीन वाई, दो गुना में इसके भाग में ले गया, एक्स की वैल्यू आ गई तेरह माइनस का तीन वाई बटे में दो। अब ये जो एक्स की वैल्यू आई है, इस एक्स का मान किसमें रखोगे, समीकरण दो में रखोगे ना, क्योंकि समीकरण एक से निकाला तो समीकरण दो में रखना पड़ेगा। तो क्या लिखोगे, एक्स का मान समीकरण दो में रखने पर, ठीक है, तो समीकरण दो क्या थी अपनी, ये थी जी चार एक्स प्लस पाँच वाई बराबर तेईस। तो चार एक्स की वैल्यू क्या है, तेरह माइनस का तीन वाई बटे में दो प्लस का पाँच वाई बराबर तेईस। तो दो दूनी चार, दो से कट गया ये, दो की तेरह से गुणा की छब्बीस, दो की तीन से गुणा की छः, प्लस का पाँच वाई बराबर तेईस। ठीक है, आगे देखो जी, तो ये हो गया जी अपना छब्बीस माइनस माइनस का छः वाई प्लस का पाँच वाई, माइनस का वाई हो गया बराबर आ गया तेईस के। छब्बीस को भेज देता हूँ उस तरफ, तो माइनस का वाई बराबर आ गया तेईस माइनस का छब्बीस, तो माइनस वाई बराबर आ गया माइनस का तीन, माइनस से माइनस कट गया, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई, तीन आ गई। अब वाई का मान, वाई का मान किसमें रख लो, है ना, इसमें रखना चाहो इसमें रख दो, इसमें रख दो, चाहे इसमें रख दो, इसमें रख दो, या फिर इसमें रख दो, जिसमें आपकी इच्छा हो। तो एक काम करता हूँ, समीकरण एक में रख देता हूँ, वाई का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक क्या है, ये हमारी two x plus three y बराबर थर्टीन, तो ये हो गया हमारा two x plus three into three बराबर थर्टीन, ये आ गया टू एक्स प्लस नाइन बराबर थर्टीन, ये आ गया टू एक्स बराबर नाइन वहाँ चल गया, यानी थर्टीन माइनस नाइन, तो टू एक्स बराबर आ गया अपना फोर। समझ रहे हो? तो दो भाग गुणा में, यहाँ पे जाके भाग में, तो एक्स की वैल्यू आ गई चार बटा दो, कट के आ गया दो, तो एक्स की वैल्यू निकल गई अपनी और वाई की वैल्यू निकल गई, ये निकालना था, समझ गए? ठीक है, तो ऐसे करना था, नोट कर लो। अब देखो आप पांचवा क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन, ये भी आसानी क्वेश्चन है, बस वो रूट दे रखा है इसलिए ऐसा मत सोचना कि भारी भरकम क्वेश्चन होगा, आसान है बहुत। देखो ये दे रखा है, इसको समीकरण एक मान लेता हूँ, इसको समीकरण दो मान लेता हूँ। तो सबसे पहले समीकरण एक उठा लेते हैं या फिर दो उठा लो, आपकी मर्जी है, है ना। तो एक काम करता हूँ, अब की बार मैं समीकरण दो उठाता हूँ, समीकरण दो से किसी को भी कर सकते थे, मैंने समीकरण दो ले लिया, जानबूझ के लिया, आ, नहीं जानबूझ के तो क्या लिया, समीकरण दो तो अगर मैं यहाँ पे एक्स को अकेला छोड़ूँगा तो कटेगा तो नहीं ना। समीकरण एक ही ले रहा हूँ मैं, जान कैसे ले लो यार, तुम्हारी मर्जी है, ठीक है। समीकरण दो ले लिया तो ये अपना रूट तीन एक्स माइनस रूट तीन root eight y equal to zero. यहाँ पे एक्स या वाई किसी भी एक को अकेला छोड़ दो, एक्स को अकेला छोड़ देता हूँ तो ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा। ये माइनस का वहाँ जाके प्लस का, तो जीरो में अगर तुम जोड़ोगे तो ये आएगा। यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या आ गई, रूट एट वाई अपॉन में रूट तीन, ये एक्स की वैल्यू आ गई ना। अब कई स्टूडेंट्स क्या करते हैं, रूट से रूट काट देते हैं, ऐसे कटता नहीं है, है ना। और इकट्ठा लगा सकते हो ऐसे, वाई को साइड में रख के इसको इकट्ठा लगा सकते हो, लेकिन ऐसे कटेगा नहीं। अच्छा, अब ये जो एक्स की वैल्यू आई है, अब इसको किसमें रखोगे, समीकरण एक में। क्यों? क्योंकि समीकरण दो से उठाई है तुमने, तो समीकरण दो से तुमने कोई वैल्यू निकाली है तो वो समीकरण एक में रखोगे ना। प्रतिस्थापन का मतलब क्या हुआ कि एक जगह से उठा करके दूसरी जगह रख दिया, है ना। तुम क्या लिखोगे, एक्स का मान समीकरण किसमें रखने पर, एक में रखने पर, ठीक है। देखो समीकरण एक क्या है, समीकरण एक, समीकरण एक है जी आपकी रूट दो एक्स प्लस रूट तीन वाई बराबर ज़ीरो। इसके अंदर रख दो तो ये हो जाएगा रूट दो, एक्स की वैल्यू क्या है, ये है रूट आठ वाई बटे में तीन प्लस में रूट तीन वाई बराबर ज़ीरो। अब रूट दो की अगर आप रूट आठ से मल्टीप्लाई करोगे तो रूट सोलह हो जाएगा, वाई बटे में तीन प्लस में रूट तीन वाई बराबर ज़ीरो। इसके बटे में एक लगा दें, एलसीएम ले लो इसका, तो एलसीएम लोगे तो तीन एलसीएम आ गया। अब देखो रूट सोलह को मैं लिख सकता हूँ चार, है ना। अब आप में से कई कहेंगे सर रूट सोलह तो प्लस माइनस चार होता है ना, तो दोनों रख के देखने होते हैं, समझ रहे हो। रूट सोलह को आप प्लस माइनस चार लिख सकते हो, ध्यान रखिएगा, अकेला चार मत लिखिएगा, प्लस माइनस चार लिख दीजिएगा, ठीक है। प्लस में रूट तीन का रूट तीन वाई बराबर ज़ीरो। अब देखो एक बार इसको प्लस ले लेता हूँ, एक बार मैंने क्या ले लिया प्लस, तो ये हो गया प्लस का चार वाई प्लस का रूट तीन वाई, है ना। दो केस बना लेते हैं यहाँ पे ऐसे, तो एक बार तो प्लस ले लिया, एक बार माइनस ले लूँगा। अब तीन भाग में उस तरफ जाएगा तो गुणा में, तो जीरो की तीन से गुणा की तो जीरो आ गया। वैसे ऐसे जाता नहीं है, लेकिन वो आप इलेवंथ में सीखते हैं उस चीज़ को। अभी टेंथ के लेवल पे वो बता पाना थोड़ा सा अलग टाइप का हो जाएगा, ठीक है ना। जनरली लॉजिक होता है कि भाई ये दोनों बटे में है ना, तो इसका मतलब ये है कि या तो ये जीरो होगा और ये तो जीरो हो नहीं सकता, है ना। अभी समझ में नहीं आएगा, प्लस वन में समझ में आएगा। अभी तो इतना ही समझ लो कि उस तरफ चल गया और ख़त्म हो गया, ठीक है।
अच्छा अब देखो इन दोनों में y common आ रहा है, यहाँ पे बच गया चार प्लस रूट तीन बराबर जीरो। अब चार प्लस रूट तीन गुणा में है, वहाँ पे जाएगा तो बटे में आ जाएगा, तो y की वैल्यू क्या आ गई, ज़ीरो बटा में चार प्लस रूट तीन, है ना। थोड़ी सी जगह बचाते हैं, तो जब आप इसको भाग करोगे तो जीरो ही आएगा ना, तो इसको मिटा करके मैं जीरो लिख देता हूँ, तो y की वैल्यू जीरो आ गई। अगर आप माइनस चार रखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे माइनस चार वाई लिखते हैं ऐसे, तब भी यही आता कि y common आ गया, माइनस का चार प्लस का रूट तीन बराबर जीरो, ठीक है। तो यहाँ पर तब y की वैल्यू भी कितनी आती, ज़ीरो ही आती दोनों केसेस में। तो y की वैल्यू आ गई। अभी जो y की वैल्यू आई है दोनों सेम ही आई है, अलग अलग आती तो तुम अलग अलग रखते, लेकिन दोनों सेम ही आई है। तो जो y की वैल्यू आई है वो तुम x में रख दो, है ना, या फिर तुम समीकरण एक दो तीन किसी में रखना चाहो उसमें रख दो। मैं समीकरण चलो इसमें रख देता हूँ, थोड़ा सा अलग करते हैं, इसको समीकरण तीन मान लिया। तो कह देता हूँ मैं, इसने खून पी लिया भाई, तो मैं क्या लिखूँगा कि y का मान समीकरण तीन में रखने पर, किसी में रख सकते थे, मैंने तीन में रख दिया। समीकरण तीन क्या अपनी, ये है x बराबर रूट एट बाय रूट तीन वाई। अब y की वैल्यू जब रखूँगा, y की वैल्यू जीरो है तो ये हो जाएगा अपना इंटू ज़ीरो, यानी कि x की वैल्यू भी ज़ीरो आ जाएगी, समझ रहे हो। तो इस तरीके से हमने y की वैल्यू भी निकाल ली और x की वैल्यू भी निकाल ली, ठीक है। अब देखो आप छठा क्वेश्चन, ये आपका छठा क्वेश्चन है, इसको भी ऐसे ही करना है। तो वीडियो पॉज करो, खुद ब खुद सोल्व करो, एलसीएम लेना पड़ेगा बस इसमें, और बाकी सारा सेम है। बिना एलसीएम लिए भी कर सकते हो आप, लेकिन वो वो थोड़ा उलझन वाला बन जाएगा, इसलिए हम ऐसे करेंगे एलसीएम लेके, ठीक है। देखो कैसे करेंगे फिर, सबसे पहले इसको सोल्व कर लेता हूँ। तो जब मैं इसका एलसीएम लूँगा तो छः आ जाएगा यहाँ पे, तीन दूनी छः ऐसे, है ना। तो छः की दो से भाग करनी पड़ती है नीचे वाले से, तो भाग करोगे तो तीन हो गया, तीन की फिर ऊपर वाले से गुणा करनी पड़ती है, तीन तिया नौ एक्स, ऐसे ही। तो छः की तीन से भाग की दो हो गया, दो की पाँच से गुणा कर ली, यानी दस वाई हो गया, बराबर है माइनस का दो। अब छः भाग में है, इस तरफ लेके जाओगे तो गुणा हो जाएगी, तो ये हो गया नौ एक्स माइनस का दस वाई बराबर माइनस का बारह, समझ गए। ये आपकी बन गई क्वेश्चन नंबर फर्स्ट।
ऐसे इसको सोल्व कर लो। तो एलसीएम लोगे तो छः हो जाएगा, छः की तीन से भाग की दो, दो की एक्स से गुणा की दो एक्स, छः की दो से भाग की तीन, तीन की वाई से गुणा की तीन वाई, बराबर आ गया तेरह बटा छः। समझ गया। अब ये जो छः है ये भाग में है, यहाँ पे जाके गुणा में जाएगा तो फिर छः से छः कट जाएगा ना, तो कटने के बाद क्या बचेगा अपना, ये बचेगा दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर तेरह। ये बन गया आपकी इक्वेशन नंबर सेकंड। इन दोनों इक्वेशन को आप सोल्व करना है, जैसे पहले करते आए हैं वैसे इसको सोल्व करना है। तो समीकरण एक उठाएं कि दो उठाएं, कोई भी उठा लो, आपकी मर्जी है। तो अगर मैं यहाँ पे एलसीएम तो फिर भी लेना ही पड़ेगा, हम्म, समीकरण एक ही उठा लो, तो लिख देंगे समीकरण एक से। समीकरण एक क्या है, यह है नौ एक्स माइनस का दस वाई बराबर माइनस का बारह। यहाँ पे एक्स को अकेला छोड़ देते हैं तो नौ एक्स बराबर हो गया माइनस का बारह प्लस का दस वाई ऐसा, और एक्स की वैल्यू आ गई माइनस का बारह प्लस का दस वाई बटे में नौ। अभी जो एक्स की वैल्यू आई है ना, इसको किस में रखोगे, समीकरण दो में लिख दो, एक्स का मान समीकरण दो में रखने पर। दो मिनट रुको, यहाँ तो बात समझ में आ गई, ठीक है। अच्छा, तो समीकरण दो में रखते हैं इसको। समीकरण दो है अपनी दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर तेरह, तो इसके अंदर हम क्या रखेंगे, एक्स की वैल्यू रखेंगे। तो एक्स की वैल्यू ये है तो रख देते हैं दो इंटू माइनस का बारह प्लस का दस वाई बटे में नौ प्लस का तीन वाई बराबर तेरह। मल्टीप्लाई कर लो, कोई कट तो रहा नहीं, दो की बारह से मल्टीप्लाई करो चौबीस, दो की दस से मल्टीप्लाई करो बीस, बटे में क्या है नौ प्लस का तीन वाई बराबर तेरह, बटे में एक आ गया। अब एलसीएम लो उसका, एलसीएम लोगे तो नौ आ गया, तो यहाँ पे हो गया माइनस का चौबीस प्लस का बीस वाई प्लस का, तो जब भाग करोगे तो नौ ही आएगा, नौ की तीन से गुणा किए तो सत्ताईस वाई बराबर तेरह, ठीक है, ये हो गया। अच्छा, अब इसको सोल्व कर लेते हैं ऊपर वाले को। ये हो गया माइनस का चौबीस प्लस का सत्ताईस वाई प्लस बीस वाई, सैंतीस सैंतालीस, सैंतालीस वाई बटे में क्या है नौ बराबर तेरह, तो ये हो गया माइनस का चौबीस प्लस का सैंतालीस वाई बराबर नौ की तेरह से गुणा करनी पड़ेगी ना। अब तेरह निम्मा कितना होता है एक सौ सत्रह, ठीक है, माइनस का चौबीस इस तरफ जाके प्लस का हो जाएगा, यानी सैंतालीस वाई बराबर आ गया एक सौ सत्रह प्लस का चौबीस। इसको जोड़ लो, ये हो गया सैंतालीस वाई बराबर, इसको जोड़ेंगे तो सात चार ग्यारह, एक हासिल ऊपर ग्यारह दो तेरह एक चौदह, तो वाई की वैल्यू आ गई एक सौ इकतालीस बटे में सैंतालीस, तीन पे कटेगा ये, हाँ, तो वाई की वैल्यू आ गई आपकी तीन। अब ये जो वाई की वैल्यू आई है इसको चाहे तो समीकरण एक में रख दो, दो में रख दो, या फिर आप इसमें रख दो, जिसमें आपकी इच्छा हो। मैं किसमें रख दे, एक में रख देता हूँ, ठीक है। यहाँ तक इतना नोट करो पहले। देखो तो y का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक आपकी नौ एक्स माइनस का दस वाई बराबर माइनस का बारह, तो यह जी अपनी नौ एक्स माइनस का दस वाई की वैल्यू है तीन बराबर माइनस का बारह, ये होगी नौ एक्स माइनस का तीस बराबर माइनस का बारह, माइनस तीस वहाँ पे चल जाएगा प्लस का हो जाएगा, नौ एक्स बराबर आ गया माइनस का बारह प्लस का तीस, यानी नौ एक्स बराबर आ गया अठारह के, और एक्स की वैल्यू इस हिसाब से दो आ गई, ठीक है। तो एक्स और वाई की वैल्यू ऐसे निकालनी थी, कर लेंगे, आसान था। थोड़ा जूम आउट करके दिखा देता हूँ, ऐसे क्वेश्चन था ये, ठीक है, कर लीजिएगा। अब आइए आप अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सेकंड, ये आपका सेकंड क्वेश्चन है। देखो जी क्या बोल रखा है कि दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह और दो एक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस चौबीस को हल करना है और इससे m का वैल्यू निकालनी है, m का मान निकालना है, ठीक है। और जो m की वैल्यू निकलेगी ना उसको फिर आपने, नहीं मैंने गलत बोल दिया, दो मिनट सुनो, वापस बोल देता हूँ, पढ़ना पड़ेगा ना अच्छी तरह से। देखो बोला कि दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह और दो एक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस चौबीस को हल करो और इससे m का वो मान ज्ञात करो जिसके लिए y बराबर एम एक्स प्लस तीन हो। अब ध्यान से समझिएगा, हमें इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना है, इसको और इसको। इन दोनों इक्वेशन को जब आप सॉल्व करोगे तो यहाँ से x और y की वैल्यू आएगी, ठीक है। जो x और y की वैल्यू आई है ना उसको आप फिर इस इक्वेशन के अंदर रख दो। जब आप x और y की वैल्यू इस इक्वेशन के अंदर रखोगे ना तो यहाँ से m की वैल्यू आ जाएगी। और क्वेश्चन में यही बोल रखा है कि भैया m की वैल्यू ज्ञात कर लो, समझ रहे हो। इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करो, इन दोनों को सॉल्व करने के बाद तो x और y की वैल्यू आएगी, उन दोनों को आप इस इक्वेशन के अंदर रख के m की वैल्यू निकाल लो, क्योंकि क्वेश्चन में हमसे m की वैल्यू पूछी है। समझ में आ गई? करके दिखाते हैं, पहले खुद करो एक बारी, इन दोनों इक्वेशन को पहले खुद ब खुद सॉल्व करो वीडियो पॉज करके। तो यह दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह और ये है आपकी दो एक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस चौबीस। इसको समीकरण एक मान लेता हूँ, इसको समीकरण दो मान लेता हूँ। कैसे करेंगे? किसी भी एक समीकरण को अकेला छोड़ दो। लेट से मैं समीकरण एक को अकेला छोड़ देता हूँ, तो लिखूंगा समीकरण एक से, तो ये हो जाएगा दो एक्स प्लस का तीन वाई बराबर ग्यारह। अच्छा, आप चाहें तो किसी दूसरी विधि से भी कर सकते हैं, ग्राफी विधि से करना चाहें तो ग्राफी विधि से भी कर सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में कहीं नहीं बोला कि भैया प्रतिस्थापन लगाना है, कहीं नहीं बोला, तो आप किसी भी विधि से कर सकते हैं, ठीक है। मैं इसी से कर देता हूँ। तो यहाँ पे एक्स को अकेला छोड़ दो या फिर वाई को, एक्स को अकेला छोड़ देते हैं। तो क्या दो एक्स प्लस तीन वाई, दो एक्स तीन वाई को उस तरफ ले जाता हूँ ना, दो एक्स बराबर हो गया ग्यारह माइनस का तीन वाई, और यहाँ पे एक्स की वैल्यू आ गई ग्यारह माइनस तीन वाई बटे में दो। अभी जो एक्स की वैल्यू आई है ना, इसको किसमें रखोगे? समीकरण दो में लिख देते हैं, एक्स का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो क्या आपकी, समीकरण दो है जी हमारी ये, इसके अंदर रख देता हूँ। तो दो एक्स माइनस का चार वाई बराबर माइनस का चौबीस, तो ये हो गया दो एक्स माइनस का, नहीं एक्स के लिए रखनी है ना, पेन फिसलने लग गया। एक्स की वैल्यू क्या आपने, ये है ग्यारह माइनस का तीन वाई बटे में दो माइनस का चार वाई बराबर माइनस का चौबीस। तो दो से दो तो कट गया, यहाँ पे आ गया ग्यारह माइनस का तीन वाई, ग्यारह माइनस का तीन वाई और माइनस का चार वाई बराबर माइनस का चौबीस। तो ये हो गया ग्यारह माइनस का सात वाई बराबर माइनस का चौबीस। ग्यारह प्लस का है, इस तरफ ले जाते हैं, तो माइनस का सात वाई बराबर आ गया माइनस का चौबीस माइनस का ग्यारह, तो माइनस का सात वाई बराबर आ गया माइनस का पैंतीस। समझ रहे हो? अब ये माइनस सात यहाँ पे चल जाएगा, एक प्रकार से माइनस सात हमने दोनों तरफ भाग कर दिया, ऐसा होता है, ऐसे जाता नहीं है, ठीक है ना, लेकिन समझाने के लिए बताना पड़ता है बार बार। तो ये हो गया हमारा ऐसा, कट के आ गया पाँच। अभी जो y की वैल्यू आई है, इस y की वैल्यू को किसके अंदर रखोगे? किसी के अंदर रख दो, फर्स्ट के अंदर, सेकंड के अंदर, थर्ड के अंदर, आपकी मर्जी है। फर्स्ट के अंदर रख देता हूँ, y का मान समीकरण एक में रखने पर, जब आप समीकरण एक में रखोगे ना, समीकरण एक कहाँ है, ये रे, इसके अंदर रखोगे तो ये हो जाएगा two x plus three y बराबर ग्यारह, टू एक्स प्लस तीन की पाँच से गड़ी तो पंद्रह बराबर ग्यारह, पंद्रह वहाँ चल गया, माइनस का चार बचेगा और एक्स की वैल्यू हो जाएगी माइनस का दो।
एक्स और वाई की वैल्यू आ गई ना। अब ये जो एक्स और वाई की वैल्यू आई है, इसको आप इस इक्वेशन के अंदर रख दो। तो इक्वेशन क्या थी हमारी, y बराबर एम एक्स प्लस तीन। तो यहाँ पे x और y की वैल्यू रख दूंगा, y की वैल्यू क्या है पाँच बराबर m का तो पता नहीं, m तो निकालना है, x की वैल्यू क्या है माइनस दो प्लस तीन। इसको फिर सॉल्व करना पड़ेगा, समझ रहे हो, थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है लेकिन आसान है। कैसे, तीन प्लस का है ना, इस तरफ ले जाऊंगा तो हो जाएगा पाँच माइनस का तीन बराबर एम इंटू माइनस का दो। तो ये हो गया पाँच में से तीन गया दो बराबर माइनस का दो एम, माइनस का दो यहाँ पे है, यहाँ पर बटे में आ जाएगा। अब कई सोचते हैं सर माइनस का दो यहाँ पे तो प्लस का दो होना चाहिए, ध्यान से समझो, असल में ऐसे आता जाता नहीं है, ये तो मैं आपको बता रहा था। असल में हम क्या करते हैं, एम को हमारी एम की वैल्यू निकालनी है ना, अब एम की वैल्यू निकालने के लिए मुझे यहाँ पे एम को अकेला छोड़ना पड़ेगा। कैसे छोड़ पाऊंगा, अगर मैं दोनों तरफ माइनस दो से भाग कर दूँ तो इस तरफ भी माइनस दो से भाग कर दिया और इस तरफ भी हमने माइनस दो से भाग कर दिया, तो ये तो कट के माइनस एक आ गया, जबकि ये कट के क्या आ गया, एम आ गया। तो इसलिए हम कह देते हैं कि यार ये बटे में चल गया, ऐसा होता है, ऐसा बोल देते हैं कहने को, लेकिन जनरली ऐसा करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ थी, कर लेंगे। तो एम की वैल्यू आ गई, ये हमें चाहिए थी, ठीक है। अब देखिए आप अगला question, third question. Third question अब आपके वर्ड प्रॉब्लम आ गई। बोल के कि निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरण युग्म बनाओ, मतलब आपको पहले जोड़ा बनाना है, जोड़ा मतलब दो इक्वेशन बनानी है पहले। दो इक्वेशन बनाने के बाद उनके हल प्रतिस्थापन विधि द्वारा ज्ञात कीजिए, ठीक है। अच्छा अब देखो, अगर क्वेश्चन में बोल देना कि भाई प्रतिस्थापन विधि से ज्ञात करो, तब प्रतिस्थापन से ही करना है। अगर क्वेश्चन में बोले कि भाई इसको बस सोल्व कर दो, क्वेश्चन में सिर्फ यहाँ से लेकर के यहाँ तक आए, तो आप कैसे भी कर सकते हो, चाहे तो एक्स वाई मान के करो, चाहे सिर्फ एक्स मान के कर लो, एक्स मान के भी होता है ना, वैसे भी कर सकते हो। लेकिन क्वेश्चन में बोला कि प्रतिस्थापन से करो, विलोपन से करो, या फिर दो इक्वेशन बना के करो, जैसे इसमें कहा कि रैखिक समीकरण बनाओ दो, ठीक है, तो आपको रैखिक समीकरण ही बनानी है। बस में आगे अगर क्वेश्चन में नहीं बोला तो कैसे कर सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल तो क्या रखा कि रैखिक समीकरण बनाओ, तो बना देते हैं रैखिक समीकरण। कैसे करेंगे, देखो ये आपका पहला क्वेश्चन है। क्या बोल रखा है कि भैया दो संख्याओं का अंतर 26 है, दो नंबर हमारे पास, उनको अगर मैं घटा दूं तो 26 आता है, और एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी, और जो पहली संख्या है ना वो दूसरी संख्या की ट्रिपल भी है, समझ रहे हो। दो नंबर ऐसे हैं मेरे पास जिनको घटाने पर तो 26 आता है, और जो पहला नंबर है ना वो दूसरे नंबर का तीन गुना है, ऐसा बोल दिया। अच्छा उन्हें ज्ञात कीजिए, आपको आपने क्या करना है, उन नंबर्स को ज्ञात करना है, उन नंबर को ढूंढना है, पता करना है कि वो नंबर कौन से हैं। तो एक काम करते हैं, जो मैं कहा गया है ना उसको हम मान लेते हैं। जैसे मुझे बोला कि वो न, वो ज्ञात करो, क्या हमें वो नंबर ज्ञात करना है, दो नंबर है ना, तो मैं इनको मान लूँगा। मैं कह दूंगा माना पहली संख्या इसको मैंने मान लिया x। इसी तरीके से दूसरी संख्या, इसको मान लेता हूँ y। अब प्रश्न अनुसार चलते हैं। प्रश्न में क्या कहा कि भाई दो संख्याओं का जो अंतर है ना वो 26 है, यानी अगर मैं पहली संख्या में से दूसरी संख्या घटाऊंगा तो 26 मिलेगा। ठीक है, ये होगी इक्वेशन नंबर फर्स्ट, समझ रहे हो? ठीक है, ऐसे लिख देते हैं, क्यों इतना डब्बा बनाना। अच्छा, फिर क्या बोला कि एक संख्या दूसरे की तीन गुनी है, है ना, यानी कि जो पहली संख्या है वो दूसरी संख्या की तीन गुनी है, यानी x बराबर है तीन गुना y। बात तो ये है ना कि ये पहली संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, तो x बराबर हो गया तीन वाई के। ठीक है, तो ये हो गया हमारी समीकरण नंबर दो। अब इन दोनों समीकरणों को सोल्व करना है, कैसे कर लो, ग्राफी विधि आती है तो ग्राफी विधि से कर लो, नहीं ग्राफी विधि से नहीं, अब कैसे नहीं कर सकते क्योंकि क्वेश्चन में लिखा है कि प्रतिस्थापन से करनी है, है ना। मुझे लगा कि क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा, अगर क्वेश्चन में लिखेगा कि प्रतिस्थापन से करो तो प्रतिस्थापन से ही करना पड़ेगा, क्वेश्चन में कुछ नहीं क्या लिखा ना तो किसी से भी कर सकते हो, है ना। तो प्रतिस्थापन से करते हैं, कैसे करेंगे, तो जनरली हम करते क्या है, या तो समीकरण एक को उठाते हैं या समीकरण दो को उठाते हैं और उसमें किसी एक को अकेला छोड़ते हैं, ये करते हैं ना। अब आप यहाँ पे देखो समीकरण दो में पहले से ही अकेला दे रखा है, एक्स को पहले से अकेला दे रखा है, तो एक काम करते हैं ना, समीकरण दो की जो वैल्यू है, ये जो एक्स की जो वैल्यू है, इसको मैं समीकरण एक के अंदर रख देता हूँ, समझ रहे हो। समीकरण दो का मान एक में रखने पर, तो समीकरण एक क्या अपनी, यह है x minus Y बराबर छब्बीस, इसके अंदर मैं x की वैल्यू रख दूंगा तो हो जाएगा तीन वाई माइनस का y बराबर छब्बीस। इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो तीन वाई में से y गया, दो वाई बराबर छब्बीस, दो गुना में है ना भाग में, एक प्रकार से हमने दोनों तरफ दो से भाग कर दिया, तो y की वैल्यू आ गई तेरह। अभी जो y की वैल्यू आई किसी में रख दो, चाहो तो इसमें रख, चाहो तो इसमें रख दो, चाहे इसमें रख दो, है ना, फर्स्ट में रख दो चाहे दो सेकंड में रख दो। मैं सेकंड में रख देता हूँ, लिख देता हूँ y का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो क्या अपनी, ये है x बराबर तीन वाई, तो y की वैल्यू रखते हैं, ये हो गया x बराबर तीन इंटू तेरह, तो x की वैल्यू होगी तेरह तिया उनतालीस। तो हमारे पास x और y की वैल्यू आ गई। अभी जो x और y की वैल्यू आई है, हमारा आंसर आ गया, ठीक है ना। x क्या माना था पहली संख्या, y क्या माना था दूसरी संख्या, तो लिख देते हैं। तो पहली संख्या पहली संख्या क्या हो जाएगी? पहली संख्या x मानी थी, x की वैल्यू कितनी आई? थर्टी नाइन, तो पहली संख्या थर्टी नाइन होगी। फिर हम लिख दी दूसरी संख्या, दूसरी संख्या क्या हो गई? तेरह हो गई। ये हो गया हमारा आंसर, आसान था, ठीक है। अब देखिए आप, अब आप आंसर चेक कर सकते हैं वैसे थर्टी नाइन में से तेरह गया छब्बीस आएगा, और थर्टी नाइन जो है तेरह का तिगुनान भी है, ट्रिपल भी है, तो हमारा आंसर बिल्कुल सही है। अब आप सेकंड क्वेश्चन देखो, इसका सेकंड पार्ट मतलब ये है जी, क्या क्या रखा है, क्या रखा है कि दो संपूरक कोणों में बड़ा कोण छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है। दो संपूरक कोण है, संपूरक कोण किसको बोलते हैं? जिनका जोड़ 180 हो, जिनका जोड़ क्या हो? 180 हो। दो मिनट रुको भाई, ओके। तो संपूरक कोण किसको बोलते हैं? ऐसे दो कोण जिनका जोड़ 180 हो, ठीक है। तो दो संपूरक कोण है जिसमें बड़ा कोण जो है ना वो छोटे कोण से 18 ज्यादा है। हमें है ना उन दोनों कोणों को पता करना है। अब क्या पता करना है हमें? दोनों कोण पता करने हैं ना, जो हमें पता करना है हमें उसको मान लूंगा, ठीक है। देखो तो मैं लिख दूंगा माना बड़ा कोण, बड़े कोण को मैंने लिख दिया एक्स, एक्स मान लिया मैंने, और छोटा कोण मान लिया मैंने वाई। अब प्रश्न अनुसार चलेंगे। प्रश्न में क्या कह रखा है कि भैया ये संपूरक कोण है, तो इस बात को लिख दो कि चूंकि एक्स और वाई संपूरक कोण हैं, एक्स और वाई संपूरक कोण हैं, तो संपूरक कोण है इसका मतलब क्या हो गया कि इनका जोड़ 180 होगा, ठीक है। ये आपकी बन गई क्वेश्चन फर्स्ट। और क्या बोला कि भाई जो बड़ा कोण है वो छोटे कोण से 18 ज़्यादा है, तो बड़ा कोण कौन सा अपना एक्स, तो एक्स जो है वो छोटा कोण कौन सा है वाई, वाई से 18 ज़्यादा है, तो ये समीकरण दो हो गया। ये दो हमारे पास समीकरण बन गया, समीकरण एक समीकरण दो। अब इन दोनों समीकरणों को सोल्व करना है, है ना। कुछ नहीं, बस समीकरण दो की जो वैल्यू है उसको एक के अंदर रख दो, जो एक्स का मान है उसको एक के अंदर रख दो, लिख दो यहाँ पे एक्स का मान। अब वीडियो पॉज करो, खुद ब खुद करो उसको। समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर तो जब तुम x का मान समीकरण एक में रखोगे तो क्या आएगा, रख के देखते हैं। तो ये हो गया x plus Y बराबर एक सौ अस्सी, x की वैल्यू है y plus अठारह प्लस वाई बराबर एक सौ अस्सी, ये है दो वाई प्लस अठारह बराबर एक सौ अस्सी, अठारह उस तरफ चल गया तो दो वाई बराबर आ गया एक सौ अस्सी माइनस का अठारह, और वहाँ से दो वाई बराबर आ गया एक सौ अस्सी में से अठारह घटा लो, एक सौ बासठ हो गया मेरे ख्याल से ना, वाई की वैल्यू आ गई इक्यासी, बटे में चल गया ना दो, तो ये वाई की वैल्यू आ गई। अब वाई की वैल्यू चाहे तो इसमें रख दो चाहे इसमें रख दो, आपकी मर्जी है। एक में रख देते हैं, दो में रख देते हैं, किसी में भी रख सकते हो, आंसर सेम ही आएगा, ठीक है ना। तो लिख देते हैं y का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो क्या अपनी, ये है x बराबर y plus अठारह, तो x बराबर इक्यासी प्लस अठारह यानी x बराबर आ गया निन्यानवे। आंसर चेक करना चाहो तो आंसर चेक भी कर सकते हो भाई। जब तुम निन्यानवे और इक्यासी को जोड़ोगे तो एक सौ अस्सी बनेगा, और निन्यानवे जो है वो इक्यासी में अठारह ज़्यादा जोड़ने पे ही आता है। लास्ट लाइन लिख देना, तो बड़ा कोण तो कौन सा हो गया अपना, बड़ा कोण हो गया निन्यानवे, और छोटा कोण कौन सा हो गया अपना, छोटा कोण हो गया इक्यासी। ये हमारा आंसर हो गया, कर लेंगे। थर्ड पार्ट देखो आप, देखो जी थर्ड पार्ट ऐसे ही है, पहले इसको खुद ब खुद सोल्व करो, हो जाएगा, ठीक है ना। ये एक्सरसाइज 3.1 में भी आया था अपना ऐसा ऐसा ही क्वेश्चन। देखो क्या बोल रखा है, बोल रखा है कि एक क्रिकेट टीम के कोच ने सात बल्ले और छः गेंद खरीदी अड़तीस सौ रुपये में, बाद में उसने तीन बल्ले और पाँच गेंद खरीदी सत्रह सौ पचास रुपये में। प्रत्येक बल्ले और प्रत्येक गेंद का मूल्य ज्ञात करो। प्रत्येक का मतलब होता है एक, है ना। तो जो हमसे पूछा है वो हम मान लेंगे, हम कह देंगे माना एक बल्ले का मूल्य, एक बल्ले का मूल्य मैंने मान लिया एक्स रुपये। फिर इसी तरीके से एक गेंद का मूल्य, एक गेंद का मैंने मूल्य मान लिया वाई रुपये, है ना। अब प्रश्नानुसार चलेंगे, जैसे जैसे प्रश्न में कहा जाए। प्रश्न में कहा गया कि सात बल्ले और छः गेंद खरीद के आया अड़तीस सौ रुपये में, तो एक बल्ला अगर एक्स रुपये का है तो सात बल्ले एक्स, सात एक्स रुपये के हो गए, और एक गेंद अगर, एक गेंद अगर वाई रुपये की है तो छः गेंद खरीद के लाया तो कितने रुपये की होगी, छः वाई, टोटल रुपये लगे अंकल जी के अड़तीस सौ। ये बात है। अच्छा, ठीक है, ये होगी इक्वेशन नंबर फ़र्स्ट। और क्या है कि बाद में तीन बल्ले और पाँच गेंद भी लाया साढ़े सत्रह सौ की, तो तीन बल्ले यानी कि तीन एक्स प्लस पाँच गेंद यानी कि पाँच वाई बराबर साढ़े सत्रह सौ। ये होगी इक्वेशन नंबर सेकंड। इन दोनों इक्वेशन को सोल्व करना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो वीडियो करो पॉज, खुद सोल्व करो, है ना। ये जो इक्वेशन वाला पार्ट है इसको खुद ब खुद सोल्व करो, नहीं तो समझ में नहीं आएगा इसे। तो यहाँ लिख देता हूँ समीकरण एक से, मैं करवा देता हूँ, आप खुद ब खुद कर लेना इसको। तो ये हो जाएगा अपना सात एक्स प्लस छः वाई बराबर अड़तीस सौ। यहाँ पे एक्स को अकेला छोड़ दो या वाई को अकेला छोड़ दो, तो एक किसी को भी छोड़ दो, कोई फ़र्क तो पड़ेगा नहीं, क्योंकि फिर वहाँ पे कटेगा तो है नहीं। तो एक्स को अकेला छोड़ देता हूँ, ये हो गया सात एक्स बराबर अड़तीस सौ माइनस का छः वाई, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू आ गई अपनी अड़तीस सौ माइनस छः वाई बटे में सात, ऐसे, ठीक है। अच्छा, ये एक्स की वैल्यू आ गई ना। अब एक्स की वैल्यू किसमें रखोगे, समीकरण दो में लिख देते हैं, एक्स का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो क्या अपनी ये है तीन एक्स प्लस पाँच वाई बराबर साढ़े सत्रह सौ। तो ये हो गया जी तीन एक्स की जगह वैल्यू रखनी पड़ेगी मुझे, एक्स की वैल्यू है अड़तीस सौ माइनस का छः वाई बटे में सात प्लस में पाँच वाई बराबर साढ़े सत्रह सौ, ये बात है, ठीक है। तो कट तो रहा नहीं, गुणा करनी पड़ेगी। अड़तीस सौ तिया, अड़तीस सौ की अगर आप तीन से गुणा करो तो क्या आएगा, तीन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, तीन ज़ीरो ज़ीरो, तीन अठारह चौबीस, दो हासिल ऊपर, तीन तीन नौ और एक दो ग्यारह, तीन छः अठारह बटे में क्या है सात प्लस का पाँच वाई बराबर सत्रह सौ पचास। एलसीएम लो इसका, एलसीएम आ गया सात, यहाँ पे हो गया ग्यारह हज़ार चार सौ माइनस का अट्ठारह वाई प्लस में सात पंजा पैंतीस वाई बराबर साढ़े सत्रह सौ, ठीक है। अब सात गुणा में चल जाएगा, ये हो गया अपना ग्यारह हज़ार चार सौ माइनस का अठारह वाई प्लस का पैंतीस वाई, तो प्लस का सत्रह वाई आ गया मेरे ख्याल से ना, हाँ अठारह छत्तीस होता है, ठीक है। तो ये हो गया अपना साढ़े सत्रह सौ गुणा में सात, तो ये हो गया जी अपना ग्यारह हज़ार चार सौ प्लस का सत्रह वाई बराबर, इसकी सात से गुणा करो, सात पंजा पैंतीस, तीन हासिल ऊपर, सत्तर सत्तर उनचास, सात तीन बावन, पाँच हासिल ऊपर, सात एक सात पाँच बारह, ऐसा हो गया। अब ये चल गया वहाँ पे माइनस में, तो सत्रह वाई बराबर आ गया बारह ढाई सौ माइनस ग्यारह हज़ार चार सौ, ठीक है। ये तभी आता है क्वेश्चन जब आप खुद प्रैक्टिस करते हो, सारा कंसेप्ट सीख चुके हो, अब खुद ब खुद प्रैक्टिस करो। तो जीरो में से जीरो गई जीरो, पाँच से जीरो गई जीरो, और पाँच में जीरो गई जीरो कैसे आ गया, पाँच आ गया। दो में से चार जाएगा नहीं, बारह में से चार गया आठ, दो में से एक जाएगा नहीं, ग्यारह में से ग्यारह गया जीरो, साढ़े आठ सौ ही आएगा। मतलब वाई की वैल्यू आ गई अपना साढ़े आठ सौ बटा में सत्रह, सत्रह पंजा पचासी होता है मेरे ख्याल से ना, सत्रह पंजा कितना होता है, हम्म, ठीक है ठीक है ठीक है। वाई की वैल्यू आ गई पचास। अभी जो वाई की वैल्यू आई है इसको आप किसी के अंदर रख दो, इसके अंदर रख दो, इसके अंदर रख दो, इसके अंदर रख दो, आपकी मर्जी है। मैं इसके अंदर रखूँगा, आसान रहेगा। वाई का मान समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन क्या है, ये है जी हमारी x बराबर अड़तीस सौ, ये रही, ठीक है ना, अड़तीस सौ माइनस का छः वाई बटे में क्या है सात, ये है ना। तो वाई की वैल्यू रख देते हैं इसके अंदर, थोड़ा सा नीचे जा रहा हूँ, पहले नोट कर लो, ठीक है। देखो अब तो x बराबर आ गया अड़तीस सौ माइनस छः इंटू वाई, वाई की वैल्यू पचास है, पचास छिका तीन सौ हो गया बटे में सात, ये हो गया पैंतीस सौ बटे में सात, यानी कि पाँच सौ आ गया। एक्स की वैल्यू पाँच सौ आ गई, वाई की वैल्यू पचास आ गई। इसका मतलब क्या हो गया कि एक बल्ले का मूल्य तो हो गया अपना पाँच सौ, गेंद का मूल्य हो गया पचास, समझ में आई। तो एक बल्ले का मूल्य पाँच सौ हो गया और एक गेंद का मूल्य पचास हो गया, सिंपल आ गया अपना आंसर। ऐसे करना था, जूम आउट कर देता हूँ थोड़ा सा, देख लो, ठीक है। अब आगे देखो आप, तीन पार्ट हो रह गए, उसके बाद छुट्टी। चौथा पार्ट, इस क्वेश्चन को पहले खुद पढ़ो, ठीक है, ज़्यादा अच्छी तरह समझना है तो खुद पढ़ लो एक बारी। देखो बोला क्या है कि हम्म। क्या बोल रखा है कि एक नगर में, एक नगर है, एक कोई शहर है, उसमें टैक्सी के भाड़े में एक नियत भाड़े के अतिरिक्त चली गई दूरी पर भाड़ा सम्मिलित किया जाता है। एक कोई शहर है, उसके अंदर जो टैक्सी चलती है ना, वो टैक्सी का भाड़ा पता है कैसे होता है? जैसे मान लो कि आपको यहाँ से कहीं जाना है, ठीक है, तो जो टैक्सी वाला आएगा ना, वो आपसे फिक्स चार्ज तो लेगा लेगा। जैसे मान लो कि टैक्सी वाला, आपने टैक्सी बुला ली, तो टैक्सी वाला कहेगा कि यार मैं आने के सौ रुपये तो लूँगा लूँगा, है ना, और तुझे जितने किलोमीटर जाना है उसके अलग से चार्ज लूँगा, समझ रहे हो? एक फिक्स भाड़ा तो लूँगा लूँगा, और जो बाकी तूने जितने किलोमीटर जाना है ना उसके हिसाब से अलग से चार्ज लूँगा। समझ भाई? ठीक है, तो यही बात इसने बोल रखी है कि भाई जो टैक्सी है ना उसका नियत भाड़ा तो है ही, नियत भाड़े का मतलब फिक्स भाड़ा तो है ही, वो फिक्स भाड़ा तो लेगा ही लेगा, चाहे तुम्हें जाना हो एक किलोमीटर या फिर तुम्हें, तुम उसको बुला लो घर पे, है ना, तो वो फिक्स भाड़ा तो लेके ही जाएगा, उसका फिक्स तो है ही। और फिक्स भाड़े के अलावा वो तुम जितनी दूरी पर जाओगे ना उसका अलग से भाड़ा लेगा, ठीक है। अब किसी को लेट से दस किलोमीटर जाना है, दस किलोमीटर दूर जाना है, तो वो घर आने के चार्जेस तो लेगा, वो तो फिक्स है, मान लो एक्स रुपये है, वो तो फिक्स है भैया, वो एक्स रुपये तो तुमसे लेगा लेगा। अब दस किलोमीटर के अलग से रुपये लेगा, समझ में आ रही है? तो बोला कि दस किलोमीटर दूरी के भाड़ा लिया गया एक सौ पाँच रुपये उसने, ठीक है। पंद्रह किलोमीटर के लिए उसने लिया एक सौ पचपन रुपये, ठीक है ना। अब हमें नियत भाड़ा, नियत भाड़ा मतलब जो उसका फिक्स चार्ज है वो बताना है, और प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या है वो बताना है। समझ में आ गया? हमें बताना है कि उसका फिक्स चार्ज क्या है और हमें ये बताना है कि वो पर किलोमीटर के हिसाब से कितना चार्ज करता है, दोनों चीज़ बतानी है। उसने बोला ना कि दस किलोमीटर के तो उसने लिए एक सौ पाँच रुपये, अब इसके अंदर उसने फिक्स भाड़ा भी इंक्लूड कर रखा है। ऐसे पंद्रह किलोमीटर के लिए उसने एक सौ पचपन रुपये, तो इसके अंदर फिक्स भाड़ा भी इंक्लूडेड है, समझ में आ गई? तो हमें फिक्स भाड़ा और प्रति किलोमीटर भाड़ा बताना है, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। कैसे करेंगे? जो हमसे पूछा गया ना उसको मान लेंगे, हम कहेंगे माना हमें नियत भाड़ा और प्रति किलोमीटर भाड़ा बताना है ना, नियत भाड़ा मतलब फिक्स भाड़ा, नियत भाड़ा माने मान लिया कि भैया वो नियत भाड़ा एक्स रुपये लेता है, ये उसका फिक्स चार्ज है, और प्रति किलोमीटर के हिसाब से, एक किलोमीटर के हिसाब से मान लो वो वाई रुपये चार्ज करता है, कितना चार्ज करता है? वाई रुपये, ऐसा मैंने मान लिया। अब पर्सन के अनुसार चलेंगे। पर्सन में क्या कह रखा है कि दस किलोमीटर दूर जाने के उसने एक सौ पाँच रुपये लिए। अब उस दस किलोमीटर के अंदर जो वो दस किलोमीटर दूर जा रहा है, तो एक सौ पाँच रुपये के अंदर, सॉरी एक सौ पाँच रुपये के अंदर उसका फिक्स चार्ज भी है, है ना। यानी कि मैं कह सकता हूँ कि एक सौ पाँच रुपये में उसका एक्स रुपया भी जुड़ रहा है, उसने एक्स रुपया भी लिया है, ठीक है, प्लस में दस किलोमीटर के वाई रुपये के हिसाब से भी लिए हैं, है ना, ऐसे भी लिए होंगे उसने। ये इसको मैं थोड़ा साफ साफ लिखता हूँ, देखो ध्यान से, इसको यहीं लिख देता हूँ। जो ये एक सौ पाँच रुपये हैं इसके, जो एक सौ पाँच रुपये लिए इसने, इसके अंदर फिक्स भाड़ा भी इंक्लूड है, मैंने बताया आपको, यानी कि लिख सकता हूँ इसको एक्स प्लस में, और इसके अंदर प्रति किलोमीटर के हिसाब से भी भाड़ा लिया गया है। किलोमीटर कितना चला? दस। एक किलोमीटर का हिसाब कितना है? वाई। तो दस किलोमीटर का कितना होगा? दस वाई, है ना? बराबर टोटल कितने लिए उसने? एक सौ पाँच रुपये लिए। समझ में आ गई? वापस समझ लो, जो ये एक सौ पाँच रुपये है ना, इसके अंदर एक्स रुपये भी इंक्लूड है, जो उसका फिक्स भाड़ा है वो भी इंक्लूड है, प्लस जो दस किलोमीटर चला है ना, उसके हिसाब से जो भाड़ा फिक्स था उसका वो भी इंक्लूड है। प्रति किलोमीटर भाड़ा भी इंक्लूड है और नियत भाड़ा भी इंक्लूड है। तो इस हिसाब से इक्वेशन बन गई एक्स प्लस दस वाई बराबर एक सौ पाँच। समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से, ठीक है। अच्छा, और क्या बोला कि पंद्रह किलोमीटर के लिए एक सौ पचपन रुपये लेता है, है ना। अब ये एक सौ पचपन रुपये जो ले रहा है इसके अंदर फिक्स भाड़ा भी इंक्लूड है, यानी इसको भी लिख सकता हूँ एक्स प्लस में कितने किलोमीटर चला? पंद्रह, एक किलोमीटर के हिसाब से कितना रुपया है? वाई, तो इसको लिख सकता हूँ एक्स प्लस पंद्रह वाई बराबर कितना? एक सौ पचपन रुपये। तो ये दो इक्वेशन बन गई, हमें इन दोनों इक्वेशन को सोल्व करना है और वहाँ से हमें एक्स यानी नियत भाड़ा और वाई यानी प्रति किलोमीटर भाड़ा पता चल जाएगा। समझ में आ गई? इसको फर्स्ट इक्वेशन मान लेता हूँ, इसको सेकंड मान लेता हूँ। इन दोनों को सोल्व कैसे करेंगे? समीकरण एक से लिख देंगे, समीकरण एक से इन दोनों को अपने आप सोल्व करो पहले, ठीक है, उसके बाद आगे देखना, आगे आ, मतलब सरका देना ना वीडियो को। तो समीकरण एक तो ये थी ना, इसमें एक्स को अकेला छोड़ देता हूँ, तो एक्स बराबर आ गया 105 माइनस का दस वाई, ठीक है। चलो जी, तो ये एक्स की वैल्यू आ गई। अब ये जो एक्स की वैल्यू है किसके अंदर रखोगे? समीकरण दो के अंदर लिख देते हैं, एक्स का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो क्या है? ये है, इसके अंदर रख देंगे एक्स प्लस पंद्रह वाई बराबर एक सौ पचपन, तो हो गया एक्स, एक्स का मान तो है ना, एक्स का मान रख देते हैं, तो 105 माइनस का दस वाई प्लस का पंद्रह वाई बराबर एक सौ पचपन, ये हो गया एक सौ पाँच प्लस का पाँच वाई बराबर एक सौ पचपन, एक सौ पाँच इस तरफ चल गया, तो ये हो गया अपना पाँच वाई बराबर एक सौ पचपन माइनस का एक सौ पाँच, यानी पाँच वाई बराबर हो गया अपना ज़ीरो पचास, वाई की वैल्यू आ गई पचा, पचास बटा पाँच यानी कि दस।
समझ रहे हो? यानी कहने का मतलब ये हो गया दस ही होगी ना एक प्रकार से, तो यहाँ पे आएगा दस रुपये। तो वाई की वैल्यू दस आ गई, यानी इसका मतलब ये होगा कि प्रति किलोमीटर के हिसाब से जो वो चार्ज लेता है ना वो दस रुपये लेता है, यानी दस रुपये लेता है एक किलोमीटर जाने के, समझ रहे हो? यानी अगर इसने दस किलोमीटर गया है ना तो इससे सौ रुपये तो प्रति किलोमीटर के हिसाब से चार्ज लिया, और टोटल कितना लिया एक सौ पाँच, यानी पाँच रुपये फिक्स चार्ज लिया। ये चीज़ हो पाएगी। देखते हैं चलो, ये तो वाई की वैल्यू आ गई। अब वाई की वैल्यू किसके अंदर रखूँ, समीकरण एक के अंदर रख देते हैं या फिर इसके अंदर रख दो, आपकी मर्जी है। इसके अंदर रख देता हूँ तीन के अंदर। वाई का मान समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन क्या आपने, ये है एक सौ पाँच माइनस का दस वाई, ये ऐसा है ना, तो x बराबर हो गया एक सौ पाँच माइनस दस दाएँ सौ होता है, वाई की वैल्यू रखी तो, तो x की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी, x की वैल्यू आ जाएगी पाँच। एक्स और वाई की वैल्यू आ गई, कहाँ गया ये रही। अब है ना आंसर चेक करने के लिए इसके अंदर रख लेते हैं, तो पाँच प्लस सौ एक सौ पाँच और पाँच प्लस डेढ़ सौ एक सौ पचपन, ठीक है। यानी वो टैक्सी वाला पाँच रुपये तो उसका फिक्स चार्ज है, घर आने के पाँच रुपये लेगा वो, सीधी सी बात ये है। और प्रति किलोमीटर के हिसाब से चलोगे, मतलब पाँच रुपये तो लेगा लेगा, और प्रति किलोमीटर के हिसाब से अलग चार्ज लेगा दस रुपये के हिसाब से। तो एक्स और वाई के वैल्यू ये आ गई, ठीक है ना। लिख देना, तो नियत भाड़ा इतना हो गया, प्रति किलोमीटर भाड़ा इतना हो गया, एक लाइन और लगा करके लिख दोगे ना अपने आप, ये चीज़ थी। अब आ जाओ जी लास्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर छठा। ये वीडियो कितनी लंबी बनी है, एक घंटा छः मिनट, ठीक है। अभी तक जो भी ये स्टूडेंट ये लेक्चर देख रहा है प्लीज़ कमेंट में अपना नाम ज़रूर बताएँ, ताकि पता चल जाए कि कौन-कौन पढ़ने वाला है भाई, ठीक है। देखो क्या बोल रखा है कि पाँच वर्ष बाद जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु से तीन गुनी है, तीन गुनी हो जाएगी, ठीक है। पाँच वर्ष पहले जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु की सात गुनी थी, उनकी वर्तमान आयु ज्ञात करो। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, पहली बार ऐसा ऐसा आया था। कैसे करेंगे देखो, हम मान लेंगे, हम कह देंगे माना हमें उनकी वर्तमान आयु ज्ञात करनी है ना, तो वर्तमान आयु ही मान लूंगा। मैं कह दूंगा कि जैकब की वर्तमान आयु, जैकब की वर्तमान आयु, इसको लेट से मैंने मान लिया कि भैया एक्स वर्ष, मैंने कह दिया कि जैकब जो है ना अभी एक्स वर्ष का है, और जैकब के पुत्र की, जैकब के पुत्र की वर्तमान आयु, मैंने मान लिया कि जैकब का जो पुत्र है ना, जो बेटा है जैकब का, वो वाई साल का है, ऐसा मैंने मान लिया। अब क्वेश्चन के अनुसार चलेंगे, प्रश्नानुसार। प्रश्न में क्या कहा कि पाँच वर्ष के बाद, यानी कि अब से पाँच साल बाद, पाँच साल जोड़ना पड़ेगा ना, तो यहाँ लिख देते हैं पाँच वर्ष बाद, पाँच साल के बाद। अगर मैं पूछूँ कि पाँच साल के बाद जैकब कितने साल का हो जाएगा, आप कहोगे एक्स प्लस पाँच। पुत्र कितने साल का हो जाएगा, वाई प्लस पाँच, है ना। तो पाँच वर्ष के बाद जो जैकब की आयु है, जैकब कौन है भैया, ये वाला, जो जैकब की आयु है उसके पुत्र की आयु से तीन गुनी हो जाएगी। अब यहाँ पे स्टूडेंट को कन्फ्यूजन आती है कि सर तीन की इससे गुणा करें या तीन की इससे गुणा करें। तो मैंने पहले बताया था तीन पॉइंट एक में कि भाई जिसकी उम्र कम होती है ना उससे गुणा करते हैं तीन की, मतलब किसी की भी, जैसे तीन गुणी है तो तीन की गुणा करेंगे, सात गुणी है तो सात से गुणा करेंगे, ठीक है। तो जिसकी उम्र कम है, बाप की उम्र कम है कि बेटे की उम्र कम है, ये बताओ पहले तो मुझे, इसकी उम्र कम है या इसकी उम्र कम है? आपको सर इसकी उम्र कम है तो आप इससे गुणा करोगे, सिंपल सी बात ये है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बराबर का निशान लगाना होता है ना, बराबर का निशान कब लगता है, जब ये दोनों क्वांटिटी बराबर हो। अब ये छोटी थी, अब इस छोटी को बड़ी करने के लिए हमने गुणा कर दी तो अब ये बराबर हो गई, है ना। अगर तुम तीन की इससे गुणा करते तो, तो पहले से बड़ा था, ये तो और बड़ा हो गया, तो बराबर तो रख ही नहीं पाते, ऐसे समझा करो। तो क्या एक्स प्लस पाँच बराबर तीन वाई प्लस पंद्रह, तीन वाई को इस तरफ लिया, ये हो गया एक्स माइनस तीन वाई बराबर पाँच को उस तरफ ले जाओ, पंद्रह माइनस पाँच, ये हो गया एक्स माइनस तीन वाई बराबर दस। समझ में आ गई? ये होगी इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब इक्वेशन सेकंड सोल्व करो। क्या से, ये आप पाँच वर्ष पहले जैकब की जो आयु थी ना, जैकब की जो आयु थी उसके बेटे की आयु से सात गुनी थी, तो लिख देते हैं पाँच वर्ष पहले, पाँच वर्ष पहले, बरस लिख दिया, वर्ष है, ठीक है। तो पाँच साल पहले तो जैकब एक्स माइनस पाँच का होगा, उसका बेटा वाई माइनस पाँच का होगा। अब क्वेश्चन में क्या कहा कि जो जैकब की आयु है उसके पुत्र की आयु की सात गुनी थी, है ना। अब सात की किससे गुणा करूँ, इससे गुणा करूँ कि इससे गुणा करूँ? मैंने अभी आपको बताया कि भाई जिसकी उम्र कम होगी उससे गुणा करनी है, तो उम्र तो बेटे की कम है, ऑब्वियसली बात है, बाप बड़ा होता है बेटा छोटा होता है, ऐसा थोड़ी होता है कि बाप बेटा बड़ा बाप छोटा है, ऐसा तो नहीं होता ना, तो बेटा तो हमेशा छोटा होता है। तो जिसकी उम्र छोटी है उससे गुणा करेंगे, यानी कि सात की इससे गुणा हो जाएगी। समझ में आ गई? सोल्व कर लो, एक्स माइनस पाँच बराबर सात वाई माइनस का पैंतीस, तो ये आ गया एक्स माइनस का पाँच, नहीं एक्स माइनस पाँच कैसे, ये सात वाई को इस तरफ ले आता हूँ ना, एक्स माइनस सात वाई बराबर माइनस का पैंतीस प्लस का पाँच, तो ये आ गया एक्स माइनस का सात वाई बराबर माइनस का तीस। ये बन गई अपनी दूसरी इक्वेशन। इन दोनों इक्वेशन को सोल्व कर लो, खुद ब खुद सोल्व करो, ज़्यादा अच्छी तरह से समझ में आएगा, ठीक है। मैं यहाँ से करा देता हूँ फिर भी, लेकिन खुद सोल्व करना है वीडियो पॉज करके। इसने इतना नोट कर लिया, देखो फिर आगे। तो मैं समीकरण एक को उठा लेता हूँ, समीकरण एक से तो क्या देख रहा हूँ कि x बराबर हो जाएगा दस प्लस तीन वाई, है ना, माइनस तीन वाई वहाँ जाके। अभी जो x की वैल्यू है, x का जो मान है, इसको रख दूंगा समीकरण दो में।
समीकरण दो क्या अपनी, ये है जी हमारी x minus सात वाई बराबर माइनस का तीस, इसके अंदर रख देंगे। X की वैल्यू है दस प्लस तीन वाई माइनस का सात वाई बराबर माइनस का तीस। ये हो गया दस माइनस का, माइनस का कितना हो जाएगा अपना, एक्स की वैल्यू तो रख दिया ना, एक्स की जगह ये रख दिया चार पाँच छः सात, चार वाई बराबर माइनस का तीस। इसको थोड़ा सा सोल्व करना पड़ेगा, नीचे करता हूँ, साइड में नहीं करता, खिचड़ी बन जाती है फिर। नोट कर लो इतना, तो साइड में कर देते हैं इतना, ठीक पहले यहाँ पे आ ही जाएगा। माइनस का चार वाई बराबर दस इस तरफ आ गया, माइनस का तीस माइनस का दस, माइनस का चार वाई बराबर आ गया माइनस का चालीस। वाई की वैल्यू आ गई माइनस चालीस बटा माइनस चार, कट के आ गई दस, यानी वाई की वैल्यू आ गई दस। ठीक है, अब वाई की वैल्यू किसी के अंदर रख दो, चाहो तो इसके अंदर रख दो, इसके अंदर रख दो, इसके अंदर रख दो, जिसमें आपकी इच्छा हो। तो मैं रख देता हूँ इसके अंदर, कैसे लिखूँगा, यहाँ लिख देता हूँ। Y का मान समीकरण किसमें रख दो, एक में रख दो, चलो समीकरण एक में रखने पर समीकरण एक क्या आपकी ये है जी x minus तीन वाई बराबर दस, वाई की वैल्यू रख दी हमने दस, तो x minus तीन इंटू दस बराबर दस, x minus तीस बराबर दस, x की वैल्यू आ गई माइनस का तीस वहाँ जाके प्लस का तीस, यानी x की वैल्यू आ गई चालीस। तो x की वैल्यू चालीस हो गई, y की वैल्यू दस हो गई। इसका मतलब क्या है कि भैया जैकब तो चालीस साल का, उसका बेटा दस साल का है, है ना। चाहे आप चेक करके देख लो, यहाँ पे लिखना पड़ेगा लास्ट में, अतः जैकब की आयु, जैक गलत बोल रहा हूँ उसको, जैक जैकब की आयु चालीस साल हो गई, चालीस वर्ष हो गई, और उसके बेटे की आयु कितनी होगी, जैकब के पुत्र की आयु कितनी होगी, दस वर्ष हो गई। चेक करके देखें आंसर ठीक है कि नहीं। क्वेश्चन में क्या बोला था, चाहे तो क्वेश्चन रख लो, नहीं तो क्वेश्चन के हिसाब से कर सकते हो। क्वेश्चन क्या बोला था कि पाँच साल के बाद जो जैकब की आयु है उसके पुत्र की आयु की आयु से तीन गुनी हो जाएगी। देखते हैं, तो पाँच साल के बाद ये पैंतालीस का हो जाएगा, ये पंद्रह का हो जाएगा, पंद्रह तीन पैंतालीस, बिल्कुल सही बात है। फिर क्या बोला था कि पाँच साल पहले जैकब की जो आयु थी उसके पुत्र की आयु की सात गुनी थी, पाँच साल घटा देते हैं, पाँच साल पहले ये पैंतीस का पाएगा, पाँच साल पहले ये, पाँच साल की बात है ना, हाँ, पाँच साल पहले ये पैंतीस का पाएगा, पाँच साल पहले पाँच का पाएगा, पाँच सत्ता पैंतीस, बिल्कुल सही बात थी। यानी इस तरीके से हमने इसको सॉल्व करना था, कर लेंगे।
ये इतना क्वेश्चन था ये, ऐसे। तो इस तरीके से हमारी एक्सरसाइज हो गई कंप्लीट। तो बस आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे, कल हम करेंगे विलोपन विधि, है ना। कोई भी थ्योरी पार्ट नहीं है, ऐसा नहीं कि मुझे विलोपन विधि में थ्योरी समझानी पड़ेगी, नहीं, एक्सरसाइज करेंगे डायरेक्टली। जो एग्जाम्पल हैं वो आप खुद ब खुद ट्राई किया कीजिए, और मैं तो कहता हूँ एक्सरसाइज भी खुद ट्राई किया कीजिए, पूरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं होती है। कंसेप्ट देखो, इस काम चल जाता है आपका, ठीक है। तो बस कल करते हैं फिर, कल एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी थ्री पॉइंट फोर। सो कैसा लगा लेक्चर ये बताइएगा, समझ में आया नहीं आया, कोई कमी हो तो वो भी बताइएगा। तो बस ये बात थी, कल मिलते हैं, thank you so much.